हेलो बच्चों, मैं नेहा खंडेलवाल आज की कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा एक की हिंदी विषय। और बच्चों, इसमें जो हमारा पांचवा अध्याय है उसमें हम करेंगे वर्ण की पहचान यानी अक्षर की पहचान। तो देखिए कौन कौन से आज हम अक्षर सीखेंगे। हम सीखेंगे बच्चों क, स और ई और ई की मात्रा। तो बच्चों हम इन वर्णों को आज पहचानेंगे, इन्हें बच्चों हम सीखेंगे और हम इन्हें लिखना भी सीखेंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए ये है क। क्या है बच्चों ये? क। और क से होता है कमल। बच्चों सभी बोलिए मेरे साथ, क से कमल। अब बच्चों हमें क्या करना है, आपकी पुस्तक में जहां पर क लिखा हुआ है उस पर पेंसिल घुमाना है। तो बच्चों ये आप दो तीन बार घुमाइए जिससे कि आप इसको लिखना सीख जाएंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। तो देखिए अपनी पेंसिल को सबसे पहले हम यहाँ रखेंगे और यहाँ से इस तरह से आधा गोला बनाएंगे। तो देखिए ये बन रहा है क। तो बच्चों आधा गोला इधर बन गया है। अब हम बनाएंगे खड़ी लाइन। अब बच्चों आधा गोला हम इस लाइन के साथ साथ इधर आधा गोला बनाएंगे और इधर बनाएंगे एक आड़ी लाइन। तो ये है क और क से कमल। बच्चों क से होता है कमल और क से ही होता है कबूतर, जो कि बच्चों एक पक्षी है। तो क से कमल, क से कबूतर। अब बच्चों हम क बनाने का अभ्यास करेंगे अपनी कॉपी में। तो सभी बच्चे अपनी अपनी कॉपियां निकालिए और पेंसिल निकालिए। अब बच्चों अपनी कॉपी में हम लिखेंगे क। तो देखिए अभी कॉपी में जहां पर ये दो लाइनें हैं उसके बीच में ही बनाना है क। तो बच्चों लिखना शुरू करते हैं। तो देखिए जो ऊपर वाली नीली लाइन है उसके नीचे थोड़ा नीचे हम बनाएंगे आधा गोला इस तरह से। तो सभी बच्चे बनाइए आधा गोला। अब हमें क्या करना है, अब हमें एक बनानी है खड़ी लाइन। तो देखिए आधा गोला और खड़ी लाइन। और बच्चों जो खड़ी लाइन है वो इन दोनों लाइनों के ही बीच में होनी चाहिए। अब बच्चों हमें क्या बनाना है, हमें खड़ी लाइन के उधर भी आधा गोला इस तरह बनाना है। तो बच्चों हमने कैसे बनाया, इधर आधा गोला, खड़ी लाइन, इधर भी आधा गोला। अब हम बनाएंगे एक आड़ी लाइन। तो देखिए कैसे बनाया हमने, आधा गोला, खड़ी लाइन, आधा गोला, आड़ी लाइन। तो ये है क। सभी बच्चे बोलिए क। तो बच्चों हम और अभ्यास करते हैं। आधा गोला, खड़ी लाइन, इधर आधा गोला और ऊपर आड़ी लाइन। तो बोलिए क। अब बच्चों हम इसे लिखने का और अभ्यास करते हैं। तो देखिए हमने कैसे बनाया है, इधर बच्चों आधा गोला, खड़ी लाइन, आधा गोला इधर और आड़ी लाइन। ये है क। आधा गोला, खड़ी लाइन, आधा गोला इधर और आड़ी लाइन। तो बोलिए क।
आधा गोला, खड़ी लाइन, आधा गोला इधर और आड़ी लाइन। इसी तरह बच्चों आप भी अपनी कॉपी में इसे बार बार लिखने का अभ्यास कीजिए ताकि आप इसे लिखना सीख जाएंगे। तो देखिए कैसे बना रहे हैं हम, आधा गोला, खड़ी लाइन, आधा गोला इधर और आड़ी लाइन। तो ये है क। तो बच्चों क से होता है कमल और क से कबूतर। अब देखिए क से कमल, कमल है देखो कितना प्यारा, कीचड़ में खिलता वह न्यारा। सभी बच्चे बोलिए क से कमल, कमल है देखो कितना प्यारा, कीचड़ में खिलता वह न्यारा। बच्चों जो कमल का फूल है वो देखिए कितना प्यारा दिखाई देता है। देखिए कौन से रंग के दिखाई दे रहे हैं आपको, लाल रंग के। तो बच्चों कमल कितना प्यारा दिखाई देता है और यह किस में खिलता है, कीचड़ में खिलता है, यानी बच्चों ये पानी में उगता है। तो ये है क से कमल। अब हम सीखेंगे बच्चों स। क्या सीखेंगे हम? स। ये है बच्चों स, और स से होता है सड़क, जिस पर हम भी चलते हैं और कार, मोटरसाइकिल, बस ये सभी चलती है, वो होती है सड़क। तो स से सड़क। अब बच्चों आपकी जो पुस्तक है उसमें जहाँ पर स बना हुआ है उस पर बच्चों आप अपनी पेंसिल घुमाइए ताकि आप स बनाना सीख जाएंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले अपनी पेंसिल रखेंगे यहाँ पे। अब अपनी पेंसिल से हम यहाँ पर जैसे र बनाए थे वैसे ही बच्चों एक खड़ी लाइन छोटी बनाएंगे। अब इसको आधे गोले की तरह हम ऊपर घुमाएंगे। अब यहाँ पर बच्चों एक तिरछी लाइन इस तरह से बनाएंगे। तो ये तो है र। अब बच्चों यहाँ पर हमने र बना लिया है। अब स बनाना है तो हमें क्या करना है, यहाँ पर बच्चों एक बनानी है हमें आड़ी लाइन, यहाँ पर एक खड़ी लाइन और ये है स। तो बच्चों आप अपनी पेंसिल इस स पे दो तीन बार घुमाइए। अब बच्चों देखिए स से होता है सड़क और स से होता है सपेरा। क्या होता है? सपेरा। सपेरा क्या होता है बच्चों? जो कि सांप को पकड़कर उसको बीन बजाता हुआ डांस कराता है, उसे कहते हैं सपेरा। तो स से सड़क, स से सपेरा। अब बच्चों हमें क्या करना है, हमें अपनी कॉपी में स बनाने का अभ्यास करना है। तो चलिए बच्चों सभी अपनी अपनी कॉपियां निकालिए और पेंसिल निकालिए और मेरे साथ बनाइए स। तो देखिए बच्चों यहाँ पर जो दो लाइन है उसी के बीच में हमें बनाना है स, यानी उससे बाहर बिल्कुल भी नहीं निकलना चाहिए। तो देखिए बच्चों ऊपर वाली जो लाइन है वहां से हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम छोटी खड़ी लाइन बनाएंगे। अब जहां पर हमने खड़ी लाइन रोकी है वहीं से हम ऊपर इस तरह से आधा गोला बनाएंगे।
अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम बिल्कुल नीचे वाली लाइन को एक तिरछी लाइन बनाकर टच करेंगे। तो बच्चों ये तो बन गया है र। अब र से ही हम बनाएंगे स। तो देखिए सबसे पहले हमने क्या किया, खड़ी लाइन, ऊपर आधा गोला लेके गए, फिर इसको तिरछी लाइन के द्वारा हम नीचे वाली लाइन को टच करते हैं। अब यहाँ पर बनाते हैं हम एक आड़ी लाइन। अब बच्चों हमें क्या करना है, हमें बनाना है एक खड़ी लाइन। तो देखिए कैसे बनाया हमने, खड़ी लाइन, ऊपर आधा गोला, तिरछी लाइन नीचे लेके आए, अब एक आड़ी लाइन और ये खड़ी लाइन, तो ये है स। अब हमें बनाना है ऊपर एक आड़ी लाइन। तो बच्चों हम वापस अभ्यास करते हैं, खड़ी लाइन, आधा गोला, तिरछी लाइन, आड़ी लाइन, खड़ी लाइन और ये आड़ी लाइन, ये है स। तो बच्चों वापस हम अभ्यास करते हैं। तो देखिए खड़ी लाइन, आधा गोला ऊपर गया, अब ये वापस नीचे आके नीचे वाली लाइन पर आ गई तिरछी लाइन, अब ये आड़ी लाइन, खड़ी लाइन और ये है आड़ी लाइन, तो ये क्या है, स। अब बच्चों आप अपनी कॉपी में इसे बार बार बनाने का अभ्यास कीजिए। तो देखिए मेरे साथ बनाइए बच्चों। यहाँ पर हम बनाएंगे सबसे पहले खड़ी लाइन, अब इसको आधा गोला हम ऊपर लेके जाएंगे, अब इसको तिरछी लाइन के द्वारा हम नीचे मिला देंगे। अब यहाँ पर आड़ी लाइन, यहाँ पर खड़ी लाइन और यहाँ पर आड़ी लाइन जो कि ऊपर वाली लाइन के ऊपर होनी चाहिए। तो ये क्या है, स। अब बच्चों और बनाइए, खड़ी लाइन, आधा गोला, तिरछी लाइन, आड़ी लाइन, खड़ी लाइन और आड़ी लाइन, बोलिए स। बच्चों खड़ी लाइन, आधा गोला, तिरछी लाइन, आड़ी लाइन, खड़ी लाइन और यहाँ पर आड़ी लाइन, ये क्या है, स। यहाँ भी बनाइए बच्चों, खड़ी लाइन, आधा गोला, तिरछी लाइन, आड़ी लाइन, खड़ी लाइन और यहाँ पर आड़ी लाइन, ये है स। तो बच्चों ये स लिखने का बार बार आप अपनी कॉपी में अभ्यास कीजिए ताकि आप इसको बिल्कुल अच्छी तरह से लिख सको। तो बच्चों ये जो वर्ण है वो बिल्कुल भी लाइन से बाहर नहीं आना चाहिए। तो देखिए बच्चों स से होती है सड़क और स से होता है सपेरा। तो देखिए ये क्या है, स से सड़क। सड़क बनी है लंबी चौड़ी, उस पर जाती मोटर दौड़ी। तो सभी बच्चे बोलिए स से सड़क, सड़क बनी है लंबी चौड़ी, उस पर जाती मोटर दौड़ी। बच्चों जो सड़क है वो कैसी है, लंबी और चौड़ी है और उस पर क्या दौड़ती हुई जाती है, मोटर यानी गाड़ियां उस पर चलती है। तो बच्चों स से होता है सड़क और स से सपेरा। अब बच्चों हम सीखेंगे ई। ये क्या है बच्चों, ई। ई से होता है ईख। क्या होता है बच्चों ई से, ई से ईख। अब बच्चों देखिए ई से ईख किस तरह से हम बनाते हैं। तो बच्चों आपने ई से इमली बनाना तो सीखा ही था, तो बस हमें क्या करना है, उस पर इस तरह की एक मात्रा लगानी है। तो बच्चों ये हो जाएगी ई से ईख। तो चलिए बच्चों आपकी जो पुस्तक है उसमें जो ई से ईख बनी हुई है उस पर अपनी पेंसिल घुमाते हैं। तो चलिए बच्चों शुरू करें मेरे साथ पेंसिल घुमाना। तो देखिए सबसे पहले हम बनाएंगे एक छोटी सी खड़ी लाइन। अब बच्चों जो खड़ी लाइन यहाँ तक हमने रोकी है वहां से ही हम शुरू करेंगे और इधर एक आधा गोला इस तरह से बनाएंगे। आधा गोला बन गया बच्चों। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ही हमारी पेंसिल वापस रखनी है और एक आधा गोला हम किधर बनाएंगे, बाईं तरफ मुंह खोलता हुआ बनाएंगे। तो देखिए इसी को हम इस तरह से घुमाते हैं तो ये एक और आधा गोला बन गया है। अब हमें क्या करना है, इसको ऊपर लेके जाके हम गोला बनाते हुए इसे इस तरह से नीचे लाएंगे। तो बच्चों ये तो है ई, और जब हम इसमें इस तरह की एक मात्रा लगा देते हैं तो ये बन जाता है ई से ईख, यानी बड़ी ई। अब बच्चे देखिए ई से होता है ईख और ई से ही होता है ईंट। बच्चों ईंट क्या काम आती है, जब हम मकान बनाते हैं तो बच्चों ईंटों के द्वारा हम दीवार बनाते हैं, यानी बच्चों ईंट है वो मकान बनाने के काम आती है। तो ई से ईख, ई से ईंट। अब बच्चों हमें क्या करना है, हमें अपनी कॉपी में ई लिखने का अभ्यास करना है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं ई लिखना अपनी कॉपी में। तो सभी बच्चे अपनी अपनी कॉपियां निकालिए। अब बच्चों लिखिए मेरे साथ। तो देखिए ये दो लाइन है उसी के बीच में हमें लिखना है। तो देखिए ऊपर वाली लाइन से हम शुरू करेंगे तो एक छोटी सी खड़ी लाइन हम यहाँ पर बनाएंगे। सभी बच्चे बनाइए छोटी खड़ी लाइन, बना ली सभी ने। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो खड़ी लाइन जहां तक आई वहीं से हम शुरू करके एक आधा गोला हम इस तरह से बनाएंगे। सभी ने बना लिया। अब बच्चों हमें क्या करना है, यहाँ पर एक और आधा गोला बनाना है। तो देखिए सबसे पहले हमने क्या किया, खड़ी लाइन, यहाँ पर आधा गोला और यहाँ पर एक और आधा गोला। बच्चों ये इस लाइन को अभी नहीं छूना चाहिए। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर बच्चों हम इसे घुमाते हुए एक पूंछ बनाएंगे। तो चलिए बच्चों बनाइए। सबसे पहले खड़ी लाइन, आधा गोला, एक और आधा गोला और यहाँ पर एक पूंछ। अब बच्चों ये लाइन इस नीचे वाली लाइन को छूनी चाहिए। तो ये है बच्चों ई। अब बच्चों हमें क्या करना है, ऊपर बनानी है आड़ी लाइन और उसमें बनानी है मात्रा। तो कैसे बनाया हमने, खड़ी लाइन, आधा गोला, इधर आधा गोला और यहाँ पर एक पूंछ जो कि घूमी हुई है और ऊपर लगा दी हमने इस तरह से मात्रा। तो ये बन गया है ई से ई। तो बच्चों इसको बनाने का हम और अभ्यास करते हैं। तो चलिए बच्चों बनाते हैं। यहाँ पर एक छोटी सी खड़ी लाइन, आधा गोला इधर, आधा गोला इधर। अब इसको हम ऊपर लेके जाएंगे और एक सर्कल बनाते हुए इसको नीचे लाएंगे और बच्चों यहाँ पर आड़ी लाइन और यहाँ पर ई की मात्रा। तो ये क्या है? ई। अब बच्चों और बनाने का अभ्यास करते हैं। तो देखिए खड़ी लाइन, आधा गोला इधर, आधा गोला इधर, यहाँ से हमने घुमा दिया और नीचे वाली लाइन को छू गई है। अब आड़ी लाइन और यहाँ पर मात्रा। तो ये क्या है? ईख यानी बड़ी। तो खड़ी लाइन, आधा गोला इधर, आधा गोला, ये पूंछ घूम गई है और नीचे वाली लाइन को इसने छू लिया है। अब हम लगाएंगे मात्रा। बच्चों जो मात्रा है वो इस नीली लाइन के बाहर लगनी चाहिए। अब बच्चों और बनाइए, खड़ी लाइन, आधा गोला इधर, आधा गोला इधर से घुमाव देके हम इसको नीचे छू लेते हैं और यहाँ पर मात्रा। तो सभी बच्चे बोलिए ई। क्या है ये? ई। तो बच्चों आप अपनी कॉपी में ई बनाने का बार-बार अभ्यास कीजिए, जिससे कि बच्चों आप इसको अच्छी तरह से बनाना सीख जाएंगे। बच्चों आपकी कॉपी का जो पूरा पेज है वो इसी से आपको भरना है। तो बच्चों आपने क्या सीखा है? आपने सीखा है ई से ईख और ई से ईट। अब देखिए बच्चों ये है ई से ईख। ईख क्या होती है बच्चों? ईख होती है गन्ना, जिसको कि हम खाते हैं, यानी उसका रस हम चूसते हैं। तो बच्चों हम इसका जूस भी पीते हैं। तो देखिए ई से ईख, ईख होती बड़ी रसीली, टेढ़ी मेढ़ी गांठ गठीली। सभी बच्चे बोलिए मेरे साथ, ई से ईख, ईख होती बड़ी रसीली, टेढ़ी मेढ़ी गांठ घटीली। तो ये है ई से ईख, क्योंकि ई से ईख कैसी होती है? टेढ़ी मेढ़ी होती है और इसमें रस भरा हुआ होता है और गांठ इसमें बनी हुई होती है। बच्चों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसमें गांठ बनी हुई है। तो ये है ई से ईख। अब बच्चों हम क्या सीखेंगे? हम सीखेंगे ई से ई की मात्रा, यानी बड़ी ई की मात्रा। तो देखिए बच्चों बड़ी ई की मात्रा हम कैसे बनाते हैं। बच्चों जो भी अक्षर यहाँ पर लिखा होता है उसके उधर हम एक डंडा बनाते हैं और बच्चों यहाँ से हम उस पर मात्रा इस तरह लेके जाते हैं। तो ये है ई से ई की मात्रा। तो बच्चों हमें क्या करना है, आपकी जो पुस्तक है उसमें जो मात्रा बनी हुई है ई से ई की यानी बड़ी ई की, उस पर अपनी पेंसिल फेरनी है ताकि आप मात्रा बनाने का अभ्यास कर सके। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे खड़ी लाइन। अब बच्चों जो भी अक्षर यहाँ पर होता है उस अक्षर की खड़ी लाइन से हम इस तरह की मात्रा लेके जाते हैं और यहाँ पर इसको मिला देते हैं और यहाँ बनाते हैं बच्चों आड़ी लाइन। तो ये क्या है? ई की मात्रा यानी बड़ी ई की मात्रा। अब देखिए बच्चों ई की मात्रा जब हम किसी भी वर्ण में लगाते हैं तो उसका उच्चारण किस तरह होता है। तो देखिए ये क्या है?
ये है बच्चों च। क्या है? च। च में जब बड़ी ई की मात्रा लग जाती है इस तरह से तो ये बन गया है ची। क्या बन गया है? ची। तो ची से चील। क्या हो गया है? ची से चील। अब बच्चों हमें क्या करना है, अपनी कॉपी में ये मात्रा बनाने का अभ्यास करना है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं मात्रा बनाना। सभी बच्चे अपनी कॉपी में लिखना शुरू कीजिए। तो देखिए सबसे पहले हम बनाएंगे खड़ी लाइन, जो कि इन दोनों लाइनों के बिल्कुल बीच में होनी चाहिए, यानी इन दोनों लाइनों को वो छूनी चाहिए लेकिन बाहर नहीं निकलनी चाहिए। अब हमें क्या बनाना है बच्चों, हम बनाएंगे इस तरह से एक मात्रा और बच्चों हमें बनानी है अब एक आड़ी लाइन। तो ये है ई से ई की मात्रा। अब बच्चों इसको बनाने का हम और अभ्यास करते हैं। तो देखिए खड़ी लाइन, मात्रा और आड़ी लाइन, तो ये है बड़ी ई की मात्रा। अब बच्चों हम यहाँ पर इसे बनाने का और अभ्यास करते हैं। तो देखिए खड़ी लाइन, मात्रा और आड़ी लाइन, यहाँ भी खड़ी लाइन और मात्रा बच्चों आधे गोले की जैसी होनी चाहिए और यहाँ पर आड़ी लाइन, खड़ी लाइन, मात्रा, आड़ी लाइन, खड़ी लाइन, मात्रा, आड़ी लाइन, खड़ी लाइन, मात्रा और आड़ी लाइन। तो ये है बच्चों ई से ई की मात्रा। अब बच्चों देखिए इन मात्राओं को पढ़ने का हम और अभ्यास करते हैं। तो देखिए ये क्या है, ये है बच्चों द। क्या है ये? द। द में जब बड़ी ई की मात्रा लग जाती है तो ये क्या बन जाता है? दी। क्या बन गया बच्चों ये? दी। तो दी और एक और द हमने बनाया और इस पर भी हमने लगा दी है बड़ी ई की मात्रा। तो ये बन गया है बच्चों दीदी। क्या बन गया है? दीदी। जो आपकी बड़ी बहन होती है उसे क्या बोलते हैं? दीदी। तो देखिए द में बड़ी ई की मात्रा लगी तो बोला दी, और इस द में भी बड़ी ई की मात्रा लग गया तो हो गया है दी, तो दीदी। अब बच्चे सभी बोलिए, दीदी से राखी बंधवाता, देख बहन को वह मुस्काता। तो सभी बच्चे बोलिए, दी से दीदी और दीदी से राखी बंधवाता। कौन बंधवाता है दीदी से राखी? उसका भाई। कौन बंधवाता है? भाई। बच्चों आप भी अपनी दीदी से राखी बंधवाते होंगे, तो बच्चों ये भी अपनी दीदी से राखी बंधवाता है। और देख बहन को वह मुस्काता, और यह अपनी बहन को देख करके खुश होता है। ठीक है बच्चों, अब हम पढ़ते हैं बड़ी ई की मात्रा के कुछ शब्द। तो देखिए सबसे पहले देखिए ये क्या है बच्चों, ये है त। क्या है बच्चों? त। त में जब बड़ी ई की मात्रा जुड़ जाती है तो क्या बन जाता है ये? ती। क्या बन गया है? ती। और ये क्या है?
ये है र। अब हम इसको साथ में बोलते हैं, तो बोलिए बच्चों, ती र, तीर। क्या है ये? तीर, जिसको कि धनुष में लगाकर चलाते हैं। अब देखिए ये क्या है? प। क्या है बच्चों ये? प। और ये क्या है? र। अब बच्चों र में जोड़ना है हमें बड़ी की मात्रा, तो देखिए इस तरह से हमने उधर डंडा बनाया है और ये मात्रा हमने लगा दी है, तो क्या बन गया है? प री, परी। कौन है ये? परी। अब और देखिए बच्चों, यहाँ पर लिखा हुआ है द। क्या है बच्चों ये? द। और द में बड़ी की मात्रा लगी तो क्या बन गया है? दी। क्या बन गया है बच्चों? दी। अब ये क्या है? प। और ये क्या है? क। तो दी प क, दीपक। क्या बन गया है बच्चों ये? दीपक। और ये है बच्चों दीपक। दिवाली पे बच्चों आप दीपक जलाते होंगे, तो ये है दीपक। अब ये बच्चों क्या है? क। क्या है ये? क। और ये है ल। ये क्या है बच्चों? ल। और ल में हमें लगाना है बड़ी की मात्रा, तो ये बन गया है ली। क ली। ये क्या है? कली। बच्चों जब फूल खिलता नहीं है वो होती है कली। बच्चों कली जब खिलती है तो फूल बन जाती है, तो ये है कली। इसी तरह बच्चों आप किसी भी वर्ण में बड़ी ई की मात्रा लगा सकते हैं और उसका उच्चारण कर सकते हैं। जैसे बच्चों ये है म, और म में जब बड़ी ई की मात्रा लगी तो ये बन गया है मी। सभी बच्चे बोलिए मी। ये है न, और न में बड़ी ई की मात्रा लगी तो बन गया है नी। क्या बन गया है? नी। जैसे बच्चों ये क्या है? ये है बच्चों ख, और ख में बड़ी ई की मात्रा लगी तो क्या बन गया है? खी। तो बच्चों किसी भी वर्ण में हम बड़ी ई की मात्रा लगा देते हैं तो उसके उच्चारण में बच्चों ई जुड़ जाता है। तो बच्चों आज हमने क्या सीखा है? आज हमने सीखा है बच्चों क। ये क्या है? क। क से कमल और क से कबूतर। और हमने क्या सीखा है आज? आज हमने सीखा है स। स से क्या होता है बच्चों? स से सड़क और स से सपेरा।
और हमने आज सीखा है आज ई, ई से ईख, ई से ईट। और बच्चों हमने आज क्या सीखा है? हमने सीखा है इस ई से ई की मात्रा, जो कि किसी भी वर्ण में बच्चों पीछे जुड़ती है और बच्चों इस तरह से ये मात्रा लगती है। तो बच्चों ये मात्रा हम बनाते हैं इस तरह से, तो ये है बड़ी ई की मात्रा। ठीक है बच्चों, तो आज हमने इन सभी वर्णों को लिखना सीख लिया है। तो बच्चों आप इन्हें लिखने का अपनी कॉपी में बार-बार अभ्यास कीजिए और बच्चों इसे पढ़ने का भी आपको अभ्यास करना है। अब बच्चों हम अगली कक्षा में इन्हीं वर्णों से संबंधित कुछ अभ्यास कार्य करेंगे। तो मिलते हैं अगली कक्षा में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।